जय हिंद। आज के वीडियो में आप लोगों को बताऊंगा कक्षा दस गणित के महत्वपूर्ण टॉपिक जो त्रिकोणमिति के ये आपके एग्जाम में हर साल पूछा जाता है कि सिद्ध कीजिए कि ऐसा पूछा जाता है और ये चार नंबर का या छः नंबर का पूछा जाता है और आपके एग्जाम में हर साल पूछा जाता है। ये देख लीजिए आप लोग, हर साल ये आपके एग्जाम में चार नंबर या छः नंबर का ऐसा ही पूछा जाता है क्वेश्चन कि सिद्ध कीजिए। उसके बाद में ये सेम आते हैं तो आपको आज के वीडियो में यही बताऊंगा कैसे आपको इसको सिद्ध करना है। एकदम सिंपल सा है, केवल वीडियो को पूरा देखना। तो चलो शुरू करते हैं। देखो सबसे पहले आपको क्या करना है, इसमें आपको सूत्र याद करना है। जब तक आपको सूत्र नहीं याद होंगे तब तक ये आप लोग इसके सवाल जो होते हैं ये आप लोग नहीं लगा सकते हैं। तो इसमें क्या है, ये तो यहाँ पर सवाल क्या दिया है, सिद्ध कीजिए कि वन प्लस साइन ए और अपान में वन माइनस साइन ए का अंडर रूट और बराबर सेक ए और प्लस टेन ए। आपको ये सिद्ध करना है, sec A plus tan A. तो आपको देखो इनमें से आपको सूत्र जो मालूम होंगे तो आप लोग इसको ईजिली सॉल्व कर पाएंगे। तो इसको अच्छे से देखना वीडियो को, आप लोग सीख जाएंगे कि, कि कैसे इसको सिद्ध करा जाता है। तो यहाँ क्या लिखेंगे, इसको देखो क्या बोलते हैं, बायां पक्ष, और इसको क्या बोलते हैं, दायां पक्ष। तो मैं आपको ये आपको सिद्ध करके दिखाऊंगा, ये आपको सिद्ध करना है। देखो आंसर ये दिया है, केवल आपको इसको सिद्ध करना है कि कैसे भी तोड़ मरोड़ कर आपको ये सिद्ध करना है। तो यहाँ पर क्या है, पहले यहाँ पर लिखेंगे बायां पक्ष, क्या लिखेंगे बायां, उसके बाद में पक्ष। यहाँ पर ऐसे लिखने के बाद अब आपको क्या करना है, ये जो है सवाल ये आपको यहाँ पर उतारना है, वन प्लस उसके बाद में साइन ए और अपान में वन माइनस और उसके बाद में यहाँ पर अंडर रूट करके अब आपको क्या करना है। देखो ऐसे जब सवाल होते हैं तो आपको अंश व हर में जो यहाँ पर हर है इसके विपरीत में आपको जैसे यहाँ पर माइनस है तो आपको प्लस में अंश व हर से गुणा करना पड़ेगा, तभी ये सवाल लगता है। तो जैसे यहाँ पर प्लस होता है तो माइनस से गुणा करते हैं। तो यहाँ पर आपको क्या लिखना है, अंश व हर में, अंश और व हर में, देखो ये इसको अंश बोलते हैं और इसको हर बोलते हैं। तो क्या हमसे देखो यहाँ पर माइनस है तो यहाँ पर आपको क्या करना है, अंडर रूट और यहाँ पर वन प्लस और साइन ए से क्या करने पर, गुणा करने पर, दोनों में अंश व हर में गुणा और करने और पर। अब आपको क्या करना है, इनको गुणा करना है। तो यहाँ पर लिखेंगे वन प्लस उसके बाद में साइन ए यहाँ पर लिखने के बाद और अपान में वन माइनस और साइन ए और यहाँ गुणा करने पर वन प्लस दोनों में आपको अंश व हर में यहाँ पर भी वन प्लस साइन ए और उसी प्रकार वन प्लस और साइन ए गुणा करने पर और इसका पूरा का अंडर रूट, ये हो गया। अब आपको क्या करना है, यहाँ पर अब इसको ध्यान से देखो, ये सूत्र आपको मालूम है ए प्लस बी का होल स्क्वायर, तो आपको ये ऊपर क्या दिख रहा है, ए प्लस बी का होल स्क्वायर दिख रहा है। तो आपको क्या लिखना है यहाँ पर, वन प्लस और यहाँ पर साइन और ए का होल स्क्वायर बन रहा है, और ये जो देखो इसमें वन माइनस है यहाँ पर और यहाँ पर प्लस है, तो या ये आपका क्या बन गया, तो यहाँ पर आप लोग लिख सकते हैं वन माइनस और यहाँ पर क्या लिखते हैं साइन और उसके बाद में स्क्वायर ए लिख सकते हैं और इसके पूरे का अंडर रूट, ये हो गया। उसके बाद में अब आपको क्या करना है, यहाँ पर देखो उसके बाद में ये जो लिखा है वन प्लस साइन ए और पूरे का होल स्क्वायर, तो इसको ऐसे ही उतार लेंगे वन प्लस और उसके बाद में साइन और यहाँ पर ए का पूरा होल स्क्वायर। यहाँ पर ये देखो वन माइनस साइन स्क्वायर का सूत्र होता है, ए हो या यहाँ पर यहाँ पर क्या हो थीटा हो, तो बात एक ही होती है। तो one minus sine square theta बराबर या one minus sine square theta बराबर क्या होता है, यहाँ पर क्या सूत्र लगता है, देखो हमको क्या सिद्ध करना है, यहाँ पर सेक ए और प्लस टेन ए सिद्ध करना है। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा सूत्र हमारा, यहाँ कास स्क्वायर ए होता है इसका सूत्र, तो और इसके पूरे का अंडर रूट। अब ये हो गया। अब आपको क्या करना है, यहाँ पर ये जो जब हम अंडर रूट हटाएंगे तो यहाँ दोनों के स्क्वायर हट जाएंगे, तो यहाँ पर बराबर करके यहाँ पर क्या लिखना है वन प्लस, यहाँ पर वन प्लस उसके बाद में साइन और ए, उसके बाद में यहाँ पर नीचे यहाँ पर क्या बचेगा कॉस केवल ए। यहाँ देखो जब अंडर रूट हटाएंगे तो यहाँ पर स्क्वायर दोनों हट जाएंगे, सिंपल सा समझ में आ गया। उसके बाद में अब क्या करना है हमें, देखो यहाँ पर सिद्ध करना है सेक ए और प्लस टेन ए। तो देखो अब इसको ध्यान से देखना आप लोग, इसको हम कैसे लिख सकते हैं, इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, यहाँ पर वन प्लस और यहाँ पर कास ए लिख सकते हैं, और यहाँ पर ये जो प्लस का चिन्ह लगा है यहाँ पर ऐसे लगा सकते हैं। देखो जब नीचे यहाँ पर हर है तो यहाँ पर चाहे और भी कुछ दिया होता तो इसकी यहाँ पर दो हैं तो आप लोग यहाँ पर ऐसे कर सकते हैं, और इसको क्या हम और लिख सकते हैं यहाँ पर साइन और ए अपान कॉस ए लिख सकते हैं। इतना लिखने के बाद अब देखो, अब इसको ध्यान से देखना, ये देखो क्या बन गया, वन अपान कास ए बराबर क्या होता है, आपको जो पढ़ा होगा तो आप लोगों को मालूम होगा, कमेंट में ज़रूर बताना। वन अपान कास ए बराबर क्या होता है, तो देखो क्या होता है, वन अपान कास ए बराबर क्या होता है सेक और उसके बाद में ए होता है। क्या होता है यहाँ पर, क्या होता है सेक और उसके बाद में ए होता है, और यहाँ ये प्लस का चिन्ह लगा है, यहाँ प्लस का चिन्ह लगाएंगे, और क्या है sine A upon cos A बराबर क्या होता है, यहाँ पर क्या होता है टेन ए, टेन और ए।
यही हमारा आंसर हो गया। यहाँ पर लिख देंगे दायां पक्ष, बस यही हमारा आंसर निकल कर आ गया। बस सिंपल सा है, बहुत सिंपल सा है, लेकिन आपको इसको जो सूत्र मालूम है तो इसको ईजिली सॉल्व कर पाएंगे। बहुत सिंपल से होते हैं और ये आपके चार नंबर के पूछे जाते हैं। बहुत सारे क्वेश्चन इन्हीं में से रिलेटेड कुछ भी आ जाए तो आप लोग ऐसे ही सिद्ध करना, बहुत सिंपल सा है। बस थोड़ा सा माइंड लगाएंगे, जैसे इस प्रकार के हैं तो अंश व हर में इससे देखो यहाँ पर जैसे माइनस था तो आपको प्लस से गुणा करने पर, यहाँ पर जो प्लस होता तो यहाँ पर माइनस को गुणा करने पर, जो अपान में दी संख्या हो तो त्रिकोणमिति में तो आपको सेम ऐसे ही करना। उसके बाद में यहाँ पर one plus sine A one plus और साइन ए यहाँ पर सेम होता है, तो यह हमारा सूत्र क्या बन जाता है, वह ए प्लस बी का ये होल स्क्वायर बन जाता है। तो यहाँ पर ये लिख दिया। उसके बाद में वन माइनस और उसके बाद में ये क्या होता है, देखो ये हमारा क्या सूत्र एक होता है, यहाँ पर हमारा ए और उसके बाद में A square minus B square वाला सूत्र होता है। इसको जब हम अलग करते हैं तो ए माइनस बी हो जाता है और यहाँ पर ए प्लस बी हो जाता है। ये आपको मालूम है, यही सूत्र इसमें भी लगता है। देखो एक की वैल्यू कुछ नहीं होती, यहाँ पर स्क्वायर भी लगा सकते हैं, नहीं भी लगा सकते, बात एक ही होती है। तो यही सूत्र यहाँ पर रख दिया गया, तो one minus sine square theta हो गया, ए हो गया या थीटा हो गया। उसके बाद में इसको सेम ऐसे लिख दिया गया और इसका सूत्र होता है one minus sine square theta बराबर क्या होता है, कास स्क्वायर थीटा होता है, ए होता है या थीटा होता है। तो यहाँ पर हो गया। उसके बाद में अब सिंपल सा इसको जैसे लिखा था और यहाँ पर जब हम रूट हटाएंगे, अंडर रूट हटाएंगे तो यहाँ स्क्वायर सिंपली सी हट जाएगा। उसके बाद में दोनों के हट जाएंगे, तो यहाँ खाली बचता है one plus sine A cos A. उसके बाद में हम इसको इसी प्रकार से लिख सकते हैं, वन प्लस कास ए और साइन अपान साइन ए अपान उसके बाद में कास ए। और उसके बाद में ये देखो वन अपान कास ए का हम क्या लिख सकते हैं, सेक ए लिख सकते हैं, और प्लस में ये प्लस लगा था और साइन अपान कास ए बराबर क्या होता है, टेन ए होता है। तो यहाँ पर टेन ए हो गया और यही हमारा क्या सिद्ध होकर यही हमारा आंसर निकल कर आ गया। तो सेम ऐसे ही आपको सभी करना है, बहुत सिंपल सा है, बस थोड़ा सा दिमाग लगाना है, माइंड लगाना है, अच्छे से आप लोग हल कर पाएंगे। उम्मीद करता हूँ समझ में आ गया होगा। चैनल पर पहली बार आए सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते अगले वीडियो में।